मैं Khalid Khan, SAP world news में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं दिन भर की बड़ी खबरों पर।
जनपद बिजनौर में कई स्थानों पर पहुँचे अखिलेश यादव। बिजनौर, बता दें कि आज सपा मुखिया अखिलेश यादव बिजनौर के दौरे पर हैं। सबसे पहले उनका हेलीकॉप्टर एक बजकर तीस मिनट पर अफजलगढ़ में बनाए गए हेलीपैड मैरीलैंड मैरिज हॉल में उतरा, जहाँ सपा के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने सपा मुखिया अखिलेश यादव का हेलीपैड पर गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। उसके बाद अखिलेश यादव कार द्वारा सपा के वरिष्ठ नेता अल्पसंख्यक आयोग के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष पूर्व विधायक शेख सुलेमान के आवास पर पहुँचे, जहाँ अखिलेश यादव ने शेख सुलेमान के परिवार व शेरकोट नगर पालिका के पूर्व चेयरमैन शेख कमरुल इस्लाम के परिवार मिले। अखिलेश यादव ने सभी पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं से 2024 के लोकसभा चुनाव में जुट जाने का आह्वान किया। उसके बाद अखिलेश यादव का हेलीकॉप्टर अफजलगढ़ से धामपुर के लिए उड़ गया। दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर सपा मुखिया अखिलेश यादव का हेलीकॉप्टर धामपुर के एम इंटर कॉलेज में उतरा। इसके बाद अखिलेश यादव कार द्वारा पूर्व विधायक नईम उल हसन के साथ पार्टी वफादार नेता आज शेर अली अंसारी की मृत्यु होने पर उनके आवास पर पहुंचकर उनके बेटे मेराज अंसारी व उनके परिवार वालों से मिलकर उनके प्रति अपनी सहानुभूति प्रकट करी और उनके परिवार वालों से वार्तालाप करी। उसके बाद अखिलेश यादव कार द्वारा बढ़ापुर विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी कपिल गुर्जर धामपुर शुगर मिल स्थित आवास पर पहुँचे, जहाँ उन्होंने और उनकी पत्नी ने अखिलेश यादव को स्मृति चिन्ह भेंट किया। इसके बाद वापस केएम इंटर कॉलेज पहुँचे, जहाँ से अखिलेश यादव के हेलीकॉप्टर ने धामपुर से नगीना के लिए उड़ान भरी। सपा मुखिया अखिलेश यादव का हेलीकॉप्टर नगीना के हिंदू इंटर कॉलेज के मैदान में उतरा और नगीना के विधायक मनोज पारस के पुत्र के विवाह समारोह में पहुंचकर दूल्हा दुल्हन को अपना आशीर्वाद दिया। उसके बाद अखिलेश यादव का हेलीकॉप्टर नगीना से बिजनौर के लिए उड़ान भरी, जिसके बाद बिजनौर में स्थित पुरानी पुलिस लाइन में बनाए गए हेलीपैड पर उनका हेलीकॉप्टर उतरा और कार द्वारा मोहल्ला काजीपाड़ा में समाजवादी पार्टी के पूर्व जिला अध्यक्ष राशिद हुसैन के निवास स्थान पर पहुंचकर राशिद हुसैन की बेटी की शादी में वह रात का प्रोग्राम होने की वजह से वह नहीं आ सके थे। इसके लिए दूल्हा दुल्हन को अपने आशीर्वाद दिया। इसके बाद सपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य डॉक्टर रमेश तोमर के सिविल लाइन स्थित निवास स्थान पर गए और परिवार से मिलकर चाय पार्टी की। इसके बाद अखिलेश यादव ने प्रेस वार्ता की। प्रेस वार्ता में अखिलेश यादव ने भाजपा, कांग्रेस, बीएसपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा, एड, सीबीआई और इनकम टैक्स की कार्रवाई सरकार अपनी कमियों, अपने भ्रष्टाचार और घपलों को छुपाने के लिए कर रही है। तो वही उन्होंने कहा, विधानसभा चुनाव में प्रशासन और बीजेपी ने जो रास्ता अपनाया था, क्या उससे आप लोग वाकिफ नहीं हैं?
जिन्होंने इतिहास पढ़ा होगा वो जानते होंगे, इसलिए जनता को सावधान रहना पड़ेगा। लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए इस बार सबको मतदान करना पड़ेगा। बहुजन समाज पार्टी बीजेपी को नहीं हराना चाहती है। बहुजन समाज पार्टी का लक्ष्य है कि समाजवादी पार्टी हारे। इसके बाद आखिरी में उन्होंने पार्टी के पदाधिकारियों व कार्यकर्ता से समाजवादी पार्टी को मजबूत बनाए व आगामी नगर निकाय के चुनाव में और 2024 के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को ज्यादा से ज्यादा वोट दिलाए।
कोशिश होगी, समाजवादी पार्टी की कोशिश होगी कि जो गठबंधन में रहे हैं साथी, उन साथियों को लेके चले साथ। और आप खुद बताइए, क्या प्रशासन ने, बीजेपी ने जो रास्ता अपनाया था उससे समाजवादी पार्टी नहीं हारी? क्या नई मूलियां खड़े हमारे जीते हुए को हरा दिया? कितने वोट से हारे आप? 203 वोट जो जीते हुए थे वो हार गए। और बाद में आपको पता हो कि ऑडियो वायरल हुआ था बीजेपी के किसी नेता का।
खबर को सबसे पहले जानने के लिए जुड़े रहें SAP World News से। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।